Hello and welcome friends, this is am Pachouri and you're watching Masters in Ethical Hacking YouTube channel. तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में। अगर आपके माइंड में कभी भी क्वेश्चंस आता है कि मिस्टर रोबोट जो हैकिंग सीरीज आई थी उसमें वो किस तरह के फ़ोन्स का इस्तेमाल करता है, तो आपको इस वीडियो में पता चलेगा। अगर आप जानना चाहते हैं कि जितनी भी android फ़ोन की जो प्रोग्रामिंग होती है, जो कोड्स होते हैं, सोर्स कोड होते हैं, क्या वो हमें मिल सकते हैं जिस पर हम टेस्ट कर सकें, तो वो आपको जानने को मिलेगा, वो आपको मिल सकते हैं या नहीं। क्या हम android पर लीगली टेस्टिंग कर सकते हैं उसकी कोई भी डिवाइसेस वगैरह पे, मतलब हैकिंग अटेम्प्ट्स जो हम करते हैं, android जो सॉफ्टवेयर्स है, जो स्क्रिप्ट्स हैं, इसके जो कोड है, उन पे अगर हम चेंजमेंट करके उन पे नई नई चीज़ें करके देखें तो क्या हम लीगली ऐसा कर सकते हैं, तो उस चीज़ के बारे में आपको जानने को मिलेगा। मिस्टर रोबोट्स हैकिंग सीरीज में उसने कौन सी डिवाइस या कौन से phone का इस्तेमाल किया जिसकी मदद से हैकिंग्स जो है बहुत आसान हो गई उनके लिए, एंड uh, बहुत सारी ऐसी चीज़ें आज आपको इस वीडियो में जानने का मौका मिलेगा। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग ये टॉपिक होने वाला है एंड स्टेप बाय स्टेप हम जानते हैं ये सारी चीज़ें वास्तव में क्या है। तो इसका सबसे पहले हम जानते हैं android ओपन सोर्स प्रोजेक्ट के बारे में। दोस्तों Android open source operating system है, android आप सभी जानते हैं कि ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है मोबाइल डिवाइसेस के लिए, और इसका जो ओपन सोर्स प्रोजेक्ट है उसे गूगल लीड करता है। तो गूगल का जो ये हम बात कर रहे हैं android ओपन सोर्स प्रोजेक्ट की, इसके अंदर बहुत सारी रिपोजिटरीज और सोर्स कोड आपको मिल जाएंगी, जिसे आप कह सकते हैं कस्टम वेरिएंट हैं Android operating Android operating systems के, जिनकी मदद से आप अलग-अलग तरह की टेस्टिंग करके देख सकते हैं, वो भी लीगली। अब क्योंकि इसमें किसी एक व्यक्ति का तो है नहीं, मतलब कि कोई आ, क्योंकि ओपन सोर्स है तो कोई भी आसानी से यूज़ कर सकता है, तो ये ओपन सोर्स कोड्स पे आप अपनी टेस्टिंग वगैरह कर सकते हैं और अगर आपको कोई कमी मिलती है तो उस कमी को आप कंपनी को बता सकते हैं। इसके बदले में आपको अच्छा खासा रिवॉर्ड भी मिलता है। लेकिन अब यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें सोचने वाली हैं कि अगर पूरा ओपन android का आपको ओपन सोर्स प्रोजेक्ट मिल रहा है तो डेफिनेटली बहुत सारे लोग मिसयूज़ भी करते हैं, मतलब अलग-अलग तरह की टेक्निक्स अपनाते हैं जिसे हम हैकिंग भी कह सकते हैं। जनवरी 2019 में android और पिक्सल बुलेटिन्स ने पब्लिश किया है अभी बहुत सारे लिंक्स फिक्सेस के साथ कि android के अंदर जो कमियां थी, सिक्योरिटी प्रॉब्लम थी, उन्हें फिक्स कर दिया गया है। इसके बाद हम ये जानते हैं कि android ओपन पॉन प्रोजेक्ट वास्तव में है क्या। अभी हम बात कर रहे थे AOSP यानी कि android ओपन सोर्स प्रोजेक्ट। तो android ओपन पॉन प्रोजेक्ट ये भी हिस्सा है एक AOSP यानी कि android ओपन सोर्स प्रोजेक्ट का। इसके अंदर जो प्रोडक्ट यूज़ किए जाते हैं उन्हें पॉनिक्स के नाम से जाना जाता है। और फर्स्ट ये ऐसा android फ़ोन है जिसकी मदद से, मतलब मैं कहूँगा सभी हैकर्स का एक ड्रीम फ़ोन होता है, जिसकी मदद से आप कोई भी जो मतलब हैकिंग की जितनी भी टेक्निक्स हैं, WiFi, Bluetooth cracking, WiFi hacking and internal जो चीज़ें होती हैं, उन सारी ट्रिक्स को आप इसमें बहुत फास्टली कर सकते हैं। वर्ल्ड का सबसे फास्टेस्ट पेंट्रेसिंग पेंट्रेशन टेस्टिंग डिवाइस इसे माना जाता है। इसके अंदर काली लिनक्स जैसी चीज़ें और बहुत सारे जो टूल्स हैं ऑलरेडी इंस्टॉल होते हैं या आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से इंस्टॉल कर सकते हैं और वो भी फास्टली वर्किंग करेंगे, क्योंकि ज़्यादातर हम फ़ोन पे जब इस्तेमाल करते हैं तो काली लिनक्स बहुत स्लो होता है, कुछ वर्किंग नहीं करता। लेकिन अगर हम फास्टली बात करें तो उसके लिए पॉन फ़ोन्स काफ़ी सुटेबल्स होते हैं। तो पॉन फ़ोन्स उसी प्रोजेक्ट का हिस्सा है जो सिर्फ इसलिए बनाए गए ताकि अगर किसी भी एंड्रॉइड्स में कोई प्रॉब्लम्स आ रही है तो उन्हें टेस्टिंग किया जा सके। लेकिन आप सभी जानते हैं कि टेस्टिंग के लिए और बग हंटिंग के लिए कितने लोग यूज़ करते हैं और हैकिंग के लिए ज़्यादातर लोग उसे यूज़ करते हैं। तो पॉन पैड एक उसी पॉन phone की तरह ही एक पॉन पैड भी होता है। जैसे कि मैं आपको बता रहा था, परफॉर्मेंस के मामले में, पेनिट्रेशन टेस्टिंग प्लेटफॉर्म के मामले में बहुत बेहतरीन टूल है। दूसरी अच्छी बात इसकी है कि आसानी से एक्सटेंसिबल है, यानी कि आप ज़रूरत के हिसाब से इसमें Android app, Debian based packages अपनी चॉइस के हिसाब से इसमें इंस्टॉल कर सकते हैं और उन्हें यूज़ कर सकते हैं और बहुत फास्टली वो चीज़ें काम करती हैं। स्पेशली phone, यानी कि कंपनी के ज़रिए ये phone आपको आसानी से मिल जाते हैं। नॉर्मल फ़ोन्स के अलावा ये अलग फ़ोन्स होते हैं। pwnPhone जो बनाए गए हैं ये Pwnieexpress ने बनाए हैं। इसमें ज़्यादातर L G Nexus five hardware running होता है, जिसमें डेबियन वर्जन काली लिनक्स होता है, जिसे पॉनिक्स नाम दिया गया है। और जैसे कि मैं आपको बता रहा था, काफ़ी पावरफुल पेनिट्रेशन टेस्टिंग डिवाइस है, जिसके अंदर वो हर चीज़ लगाई गई है जिसकी मदद से एक पावरफुल वो में पावरफुल वे में आप कोई भी स्क्रिप्ट रन कर सकते हैं, मैलिशियस कोड, पेलोड्स पेलोड्स वगैरह, मैलिशियस कोड बना सकते हैं, पेलोड जनरेट कर सकते हैं, उन्हें अपलोड करके देख सकते हैं, प्रोग्रामिंग क्रैक कर सकते हैं, मतलब ऐसी बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं इस तरह के फ़ोन्स पे, जो कि लीगली होता है क्योंकि टेस्टिंग पर्पज़ और पेनिट्रेशन टेस्टिंग के लिए बनाए गई हैं। इसका मतलब ये नहीं कि एक ही phone पे इस्तेमाल होंगे, यानी कि किसी दूसरे phone पे अटैक हम कर सकते हैं, क्योंकि मेन काम होता है पहले बेस जानना कि कोई चीज़ कैसे काम कर रही है, तो वो तो आपको यहाँ से पता चल ही जाएगी। देन इसकी सबसे अच्छी बात है कि dual banded external wireless card को भी ये सपोर्ट करता है, यानी कि अलग से वायरलेस कार्ड लगा सकते हैं आप इसमें, जैसे कि हम लगाते हैं जो अलग अलग कंपनीज़ के होते हैं, तो वो इसमें आसानी से इंस्टॉल हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे बैड न्यूज़ ये है कि जो pwnPhone है, कंपनी ने 2017 में इन्हें क्लोज़ कर दिया, लेकिन फिर भी ये फ़ोन्स आपको आज भी मिल सकते हैं अलग अलग प्लेटफॉर्म्स के ज़रिए। तो मतलब कंपनी ने इसलिए बंद किया क्योंकि इनकी सप्लाई चेन को वो आसानी से मेंटेन नहीं कर पा रहे थे और इन प्रोडक्ट्स का ज़्यादा से ज़्यादा अगर मैं रियल वे में कहूँ तो मिसयूज़ हो रहा था। दिस इज़ एन एग्जांपल, आप देख सकते हैं कि अलग से बहुत सारी डिवाइसेज लग सकती हैं, पॉन पैड भी आते थे। इनकी जो स्पेसिफिकेशंस की बात की जाए तो इसमें वो सारी स्पेसिफिकेशंस थी जो मतलब एक अच्छे खासे मोबाइल phone के अंदर आपको आसानी से नहीं मिलती हैं। एंड मतलब सभी android के अकॉर्डिंग फास्ट वे में काम करे तो इसमें हर चीज़ का ध्यान रखा गया। अच्छे कैमराज के कैमराज के लिए ऑनबोर्ड वायरलेस डुअल बैंड आप जो कि मैं अभी आपको बता रहा था, तो ऑन ऑन बोर्ड भी वायरलेस इसमें है और एक्सटर्नल वायरलेस को भी ये सपोर्ट करता है। सेंसर्स इसमें अलग बहुत अच्छी क्वालिटी के लगे हुए थे। तो मतलब वो सारी चीज़ें थी जिनकी मदद से आप टेस्ट कर सकते थे अपनी मतलब हैकिंग स्किल्स को। एच एस डी पी ए आप देख सकते हैं, C D M A, W C D M A, L T E जो अमेरिका में, नॉर्थ अमेरिका में यूज़ होता है और एल टी ई जो इंटरनेशनली यूज़ होता है। तो सारी चीज़ें इसके अंदर बहुत पहले से प्री इंस्टॉल थी जो कि एक हैकर को चाहिए होती थी, इसीलिए इसे हैकर्स ड्रीम डिवाइस के नाम से भी जाना जाता था। तो अब ये pwnPhone जो प्रोजेक्ट है मतलब लीगली है, अगर आप एट प्रेजेंटली बात करूँ तो आपको शायद मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है। हालांकि ये phone आसानी से आज भी मिल जाते हैं। मिस्टर रोबोट हैकिंग फ़ोन्स की अगर हम बात करें तो बहुत सारे सालों से सिक्योरिटी प्रोफेशनल्स ने वो pwn phone का इस्तेमाल कर रहे थे, पॉन पैड का इस्तेमाल कर रहे थे फॉर पेनिट्रेशन टेस्टिंग और वल्नरेबिलिटीज़ फाइंडिंग करने के लिए। Pwnieexpress का एम यही था कि मतलब जितनी भी आईओटी बेस्ड डिवाइसेस हैं, यानी कि internet of things based devices हैं, वो अच्छे से काम करें, उनकी जो कमियां हैं उन पर टेस्ट करके निकाल दी जाएँ, ताकि मिलियंस ऑफ द यूज़र्स, यानी कि बहुत सारे जो यूज़र्स हैं android फ़ोन्स के, वो उनको कोई प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। आप देख सकते हैं सीजन एट एपिसोड थर्टी वन में मिस्टर रोबोट यानी कि इलियट ने एक pwn phone का इस्तेमाल किया था, जिसमें उन्होंने अपनी स्क्रिप्ट रन की थी। क्रैक सिम करके ये उनकी स्क्रिप्ट थी। क्रैक सिम का गोल ये था कि जो वल्नरेबिलिटीज वल्नरेबल सिम कार्ड थी उनमें से वल्नरेबिलिटीज़ को फाइंड आउट करना। तो स्पेशली इसका पर्पस था वल्नरेबल सिम कार्ड्स के अंदर से वल्नरेबिलिटीज़ को फाइंड करना और उनकी जो इंक्रिप्शन था उसे ब्रेक करना। इसके बाद जो सीरीज़ की अगर हम बात करें तो मिस्टर रोबोट जो सीरीज़ थी इसमें उन्होंने अपना एक मैलिशियस पेलोड सिम कार्ड में इंस्टॉल कर दिया और उसके बाद वो फिर आप जानते हैं कि जिन्होंने ये सीरीज़ देखी है बहुत बेहतरीन है। तो उसके बाद वो हैकिंग जैसी बहुत बड़े बड़े कारनामों को अंजाम दे पाते थे। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। अगर आपको लगता है कि मिस्टर रोबोट हैकिंग सीरीज़ मतलब जितने भी उसमें टूल यूज़ किए गए हैं उनका काम क्या है, इवन कार हैकिंग तक उसमें दिखाया गया है, तो उसके लिए कौन सा टूल उन्होंने यूज़ किया, वाईफाई, ब्लूटूथ, बहुत सारी चीज़ें हैं एंड वो उन्होंने कैसे की, कौन से सीज़न में किस तरह के टूल का इस्तेमाल हुआ। अगर मैं इसके ऊपर वीडियो बनाऊं तो प्लीज़ लाइक करें and today's I will wait for one thousand like. देखते हैं एक हज़ार लाइक आते हैं या नहीं। अगर आते हैं तो नेक्स्ट वीडियो आपको जल्दी ही मिलेगा मिस्टर रोबोट द्वारा यूज़ किए गए सभी टूल्स के बारे में। Thank you friends, good bye.